नमस्कार, आप देख रहे हैं next9sports और स्वागत है आपका हमारे खास प्रोग्राम में। टीम इंडिया के स्टार क्रिकेटर mohammed shami और उनकी बेगम hasin jahan के बीच विवाद अब और उलझता चला जा रहा है। दिन पर दिन नए नए खुलासे, नए नए आरोप, नई नई चीजें आती जा रही हैं। अब एक बड़ा सवाल ये उठ गया है कि इनके बीच तलाक होगा या नहीं होगा। आपको बता दें कि इस मामले की पूरी तहकीकात जो है वो की जा रही है। कोलकाता पुलिस ने एफआईआर तो की थी mohammed shami के खिलाफ जब hasin jahan ने उन पर बेवफाई, अवैध संबंध, दुष्कर्म और मैच फिक्सिंग जैसे संगीन आरोप जब लगाए, लेकिन उसके बाद कई ऐसे खुलासे हुए जो वाकई हैरान कर देने वाले थे। पड़ोसी मुल्क की लड़की का नाम सामने आया कि mohammed shami की उनके साथ संबंध थे, mohammed shami की गाड़ी से कॉन्डम्स मिले थे। इस बात को भी hasin jahan ने सरेआम कहा। सबसे बड़ी बात ये थी कि hasin jahan भी पूरी तरह से कंफ्यूज थी कि भाई इस मामले को जो है वो किस तरह से आगे खींचना है, किस तरह से mohammed shami को जो है आ, सामने लेकर आना है। hasin jahan के मुताबिक mohammed shami ने उनके साथ गलत किया। mohammed shami के मुताबिक कोई hasin jahan को भड़का रहा है और hasin jahan जो है वो इस तरह की औरत नहीं है। mohammed shami के मुताबिक उन्होंने कोई बेवफाई नहीं की है, उनके उन्होंने कोई दुष्कर्म नहीं किया है, उनके परिवार वालों ने कोई जोर ज़बरदस्ती नहीं की है hasin jahan से रिलेटेड। लेकिन जो भी बात सच सामने आया है वो काफ़ी हैरान कर देने वाला है। शुरू से शुरुआत करते हैं। सात मार्च 2018 को एक फेसबुक चैट वायरल होती है और उस चैट में, माफ़ कीजिएगा, एक फेसबुक पोस्ट वायरल होता है और उस पोस्ट में hasin jahan ये लिखती हैं कि उनके पति ने उनके उनके साथ बेवफाई की है, उनके पति के अवैध संबंध हैं, चैट्स वायरल की, सारी चीज़ें जो है वो वायरल हुई। उसके बाद फेसबुक ने उनका अकाउंट जो है वो डिलीट कर दिया। उसके बाद hasin jahan मीडिया के सामने आई। मीडिया के सामने उन्होंने कहा कि mohammed shami जो हैं उन उन्होंने उनके साथ बेवफाई की है। mohammed shami कई लड़कियों के साथ संबंध में हैं और कई लड़कियों के साथ काफ़ी बद से बदतर चैट करते हैं। उन्होंने चैट्स भी कुछ दिखाई जो वायरल हुई। अब सवाल यह उठा कि क्या ये चैट सही थी, क्योंकि आजकल टेक्नोलॉजी का ज़माना है, चैट्स बनाई भी जा सकती हैं। उसके बाद hasin jahan ने जो एक बहुत संगीन आरोप लगाया वो लगाया शमी पर मैच फिक्सिंग का आरोप। मैच फिक्सिंग का आरोप लगाने के बाद बीसीसीआई की जो टीम है, एंटी करप्शन यूनिट बीसीसीआई की जो है, वो बीसीसीआई ने सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट पहले शमी का रद्द किया और सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट रद्द करने के बाद एसीयू को जांच के लिए कहा कि भाई आप जाइए और जांच कीजिए। वहां पर सवाल ये उठे कि mohammed shami जब अफ्रीका दौरे से लौट रहे थे तो वो दुबई क्यों रुके थे होटल में, क्या वो किसी औरत से मिल रहे थे? एसीयू ने सभी जांच की और सारी जांच में पाया कि mohammed shami जो हैं वो फिक्सिंग के मामले में जो है वो निर्दोष हैं, लेकिन उनके निजी मसले का वो कुछ नहीं कह सकते। अब निजी मसले का पर बीसीसीआई भी नहीं पड़ी, एसीयू भी नहीं पड़ी। साफ तौर पर hasin jahan को अब ये लड़ाई कानूनी दांव-पेंच के साथ लड़नी थी। तो hasin jahan ने एक और बड़ा गेम खेला और उन्होंने कोलकाता पुलिस के पास जाकर एफआईआर करा दी मोहम्मद शमी के खिलाफ। कोलकाता पुलिस ने तहकीकात शुरू की। सबसे पहले तो कोलकाता पुलिस जो है वो सहसपुर अमरोहा गई, शमी से पूछताछ की, शमी के घर वालों से पूछताछ की और उसके बाद कोलकाता पुलिस वापस आ गई। इस बीच एक वाकया और हुआ जो हैरान कर देने वाला था, वो ये था कि मोहम्मद शमी देहरादून से दिल्ली लौट रहे थे और मोहम्मद शमी पर जो है उनका एक्सीडेंट हो गया और एक्सीडेंट के बाद उनके माथे पर दस टाके आए। अब सवाल ये उठ रहा था कि क्या मोहम्मद शमी आईपीएल खेल पाते, लेकिन बीसीसीआई की तरफ से तो उन्हें क्लीन चिट मिल गई थी, उन्हें दोबारा सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट में शामिल कर लिया, ग्रेड बी में उन्हें शामिल किया गया था, जो जिसके मुताबिक एक प्लेयर को तीन करोड़ रुपए मिलते हैं। लेकिन यहाँ पर बड़ी बात जो ये थी कि मोहम्मद शमी जो आईपीएल में खेलने वाले थे दिल्ली डेयरडेविल्स फ्रेंचाइजी के लिए, क्या वो उन्हें खिलाते? hasin jahan ने पूरी दरखास्त की बीसीसीआई और हेमंत दुआ जो दिल्ली डेयरडेविल्स के कार्यकारी अध्यक्ष हैं, हेमंत दुआ से भी उन्होंने मुलाकात की। उन्होंने कहा कि मोहम्मद शमी जब तक अपने निजी मसले ना सुलझाएं उन्हें आईपीएल में नहीं खेलने देना चाहिए। लेकिन दोनों तरफ से उन्हें जो है जवाब ये मिला कि भाई आपका निजी मसला है, आप इस मसले को आ, क्रिकेट तक मत लेकर आइए। मोहम्मद शमी को शुरुआती चार मैच ज़रूर खिलाए गए, लेकिन मोहम्मद शमी का परफॉर्मेंस बेहद ख़राब रहा, पूरे ओवर भी नहीं डाले उन्होंने और नौ की ऊपर की इकॉनमी रेट उनकी रही। यानी कि कुल मिलाकर मोहम्मद शमी का साफ तौर पर एक जिसे कहते हैं ब्रेकडाउन देखा जा सकता था, निजी मसलों को देखकर परेशान देखा जा सकता था। मोहम्मद शमी पर कई सवाल भी उठ रहे थे और बदनामी का दाग भी लग रहा था। लेकिन इसी मुताबिक जब hasin jahan इस मसले पर आई तो कोलकाता पुलिस ने पांचवें मैच के बाद, जब दिल्ली डेयरडेविल्स का पांचवा मैच था कोलकाता नाइट राइडर्स के साथ कोलकाता में, उसके बाद उन्होंने उन्हें लाल बाजार थाने बुलाया कोलकाता के और वहां पर शमी से करीब तीन घंटे पूछताछ की। तीन घंटे पूछताछ के बाद मोहम्मद शमी को जो है वो बेंगलोर के लिए रवाना कर दिया गया। पूछताछ के बाद कोलकाता पुलिस की तरफ से यह बयान आया कि मोहम्मद शमी जो हैं पूरी तरह से कॉपरेट कर रहे हैं और उन्होंने जो कॉपरेट किया है वो वाकई काफ़ी हैरान कर देने वाला है और जब जब हमें ज़रूरत पड़ेगी हम मोहम्मद शमी को ज़रूर बुलाएंगे। मसला ये चलता गया, आगे खिंचता गया। उसके बाद hasin jahan कोर्ट में पहुंची। कोर्ट में पहुंचकर उन्होंने शमी के खिलाफ केस दर्ज कराया और कोर्ट ने फिर आदेश दिए कोलकाता पुलिस को कि भैया आप जाइए और इस मामले की तह तक होकर आइए। hasin jahan के वकील ने भी ये कहा कि मोहम्मद शमी ने उनके साथ बेवफाई की है। इस बीच और कई खुलासे भी हुए। खुलासे ये भी हुए कि hasin jahan पहले एक तलाकशुदा औरत थीं, उनके पति सैफुद्दीन परचून की दुकान चलाते थे और सैफुद्दीन से जब बात की गई तो सैफुद्दीन ने कहा कि भाई hasin jahan जो हैं और उनकी और मेरी नहीं बनी, दसवीं कक्षा में थी hasin jahan जब मेरी उनके साथ शादी हो गई थी और उसके बाद हम दोनों की बनी नहीं और हम दोनों ने अलग होने का फैसला कर लिया। लेकिन सैफुद्दीन और hasin jahan की दो बेटियां हैं, एक पंद्रह साल की बच्ची है और एक नौ साल की बच्ची है। इन बेटियों ने भी यही कहा कि उनकी मम्मा ने ऐसा कुछ गलत नहीं किया है अगर शमी पर आरोप लगाया है। हालांकि उन्होंने शमी की भी तारीफ़ की, उन्होंने कहा कि शमी हमसे जब भी मिलते थे बेहद प्यार से मिलते थे।
जब मोहम्मद शमी ये चाहते थे कि भाई hasin jahan से बात हो, इस मसले को ख़त्म किया जाए, पारिवारिक मसला है तो उसको परिवार तक ही रहना चाहिए, ये सारी बातें सामने आई तो hasin jahan ने साफ इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि मैं शमी की असलियत सामने लाऊंगी या फिर मोहम्मद शमी मुझसे माफ़ी मांग ले, मैं सारे चीज़ जो है मोहम्मद शमी की इज़्ज़त खोई हुई लौटा सकती हूँ। लेकिन मोहम्मद शमी का ये कहना था कि जो चीज़ मैंने की नहीं वो मैं कैसे एक्सेप्ट कर लूँ। hasin jahan ने मोहम्मद शमी के भाई हसीब अहमद पर भी आरोप लगाए कि उन्होंने hasin jahan के साथ दुष्कर्म किया है और दुष्कर्म की तारीख दिसंबर की बताई थी, जिसके बाद मोहम्मद शमी ने साफ तौर पर मीडिया के सामने आके खुलासा किया कि वो भुवनेश्वर कुमार के रिसेप्शन के से आ रहे थे, उसके बाद उनके घर में अगले दिन मिलाद का कार्यक्रम था, तो उन्होंने कहा कि अगर दुष्कर्म हुआ तो कब हुआ और अगर दुष्कर्म आपके साथ हुआ तो आपने मुझे नहीं बताया, आपको पुलिस के पास तो जाना चाहिए था। इस तरह के सवालात जो है मोहम्मद शमी ने hasin jahan से किए, जिसका जवाब hasin jahan ने नहीं दिया। उसके बाद जब मीडिया ने hasin jahan से सवाल पूछे इस तरह के, तो hasin jahan जो है वो पूरी तरीके से बदसलूकी पर उतर आई और उन्होंने मीडिया पर यह आरोप लगा दिया कि मीडिया मोहम्मद शमी के साथ मिली हुई है। हालांकि ये बात सभी जानते हैं कि मीडिया ने भी ये पूरी कोशिश की कि hasin jahan का जो मसला है वो ख़त्म हुआ जाए, और क्योंकि यहाँ पर क्रिकेट की बात आ गई, देश की क्रिकेट टीम की बात आ गई थी, कई खिलाड़ियों का नाम भी लिया है hasin jahan ने। उन्होंने कहा कि दादा से मेरी बात हुई थी, दादा ने कहा कि वो शमी को समझाएंगे। उन्होंने ये भी कहा कि उमेश यादव की पत्नी से भी उनकी बात हुई थी, लेकिन किसी ने भी उनका साथ नहीं दिया। यहाँ पर जब मीडिया ने उनसे पूछताछ की तो hasin jahan ने कहा कि मीडिया को मोहम्मद शमी ने बेवकूफ़ बना दिया है और इस बेवकूफ़ी की वजह से मोहम्मद शमी जो हैं वो आज़ाद घूम रहे हैं, जो कि उन्हें नहीं घूमना चाहिए। अब hasin jahan के इतने सारे खुलासे हुए, इतने सारे इल्ज़ामात लगे, तो मोहम्मद शमी को जाहिर है कि इस मसले पर कुछ ना कुछ तो बोलना था। ऐसे में hasin jahan हाल ही में आ, शमी के जो पैतृक आवास सहसपुर अमरोहा पहुंची, वहां पहुंचकर उन्होंने देखा कि उनके घर में ताला लगा हुआ है, मोहम्मद शमी के रिश्तेदार कहीं जा चुके हैं। hasin jahan वहां अपना हक मांगने गई थी, अपनी बच्ची का हक मांगने गई थी। उन्होंने कहा कि जब तक मैं अपना हक नहीं मांगूंगी मैं वहाँ यहाँ से नहीं हिलूंगी। hasin jahan वहाँ पर कोलकाता पुलिस के कुछ अधिकारियों को लेकर पहुंची थी। वहाँ की जो लोकल पुलिस है, डिडौरी पुलिस, वहाँ से उन्होंने मदद मांगी। उनके साथ उनके वकील जाकिर हुसैन साहब भी थे। और उसके बाद जब ताला नहीं खुला कई देर तक, तो hasin jahan ने मोहम्मद शमी के किसी रिश्तेदार जो इनके इन दोनों के जान पहचान के थे वहाँ पर शरण ली। और उसके बाद अगले दिन वो एसपी ऑफिस गई। एसपी ऑफिस जाकर उन्होंने शमी के खिलाफ कई सारे केस दर्ज कराए। फिर उसके बाद पुलिस ने आश्वासन दिया कि हम इस मामले की तहकीकात करेंगे, लेकिन पुलिस ने यह भी कहा कि हम इस तरह से पैतृक घर को नहीं तोड़ सकते हैं, उनका ताला नहीं तोड़ सकते हैं। इस बीच खबर यह भी आई कि शमी ने पुलिस को मेल किया और पुलिस को कहा कि भाई आप, हम मैं तो यहाँ नहीं रख सकता हूँ अपने घर में, क्योंकि इस तरह के इल्ज़ामात अगर मुझ पर लगाए हैं तो हो सकता है आगे मेरे लिए भी दिक्कत हो, लेकिन आप इस अगर चाहें तो hasin jahan पूरे अमरोहा में कहीं पर भी रुक सकती हैं, किसी भी होटल में, मैं उसका खर्चा उठा लूँगा।
hasin jahan ने फिर उसके बाद तुर्क बिरादरी से बात की, तुर्क बिरादरी बीच में आई, उन्होंने कहा कि hasin jahan और mohammed shami को जो है वो एक हो जाना चाहिए और एक दूसरे के साथ बैठकर पुराने ढर्रे के हिसाब से बातचीत करनी चाहिए बंद कमरे में। और उसके बाद mohammed shami की चौदह मई की तारीख मुकर्रर की गई थी कि आप चौदह तारीख को आइए, बात कीजिए अपनी बेगम जान से और जो भी मसला है इसे सुलझाइए, क्योंकि उस बच्ची के बारे में भी सोचा जाना बड़ा ज़रूरी था। बेबो जो थी महज अभी एक साल की हैं। अब मैं बेबो के बारे में के, के बाद के, जब ये लग रहा था कि mohammed shami आएंगे तो mohammed shami चौदह को नहीं पहुंचे और उसके बाद hasin jahan भी कोलकाता वापस लौट आई। उसके बाद तीनों तरफ से ये बयान आए, बिरादरी की तरफ से भी कि हमें मीडिया को कोई चीज़ नहीं बतानी है। आप मीडिया को अगर नहीं बतानी है तो आप ही मीडिया के पास गए थे और कोई नहीं गया था, ये बात भी समझने वाली है। बहरहाल mohammed shami ने ये कहा है कि मैं अभी अफगानिस्तान टेस्ट की तैयारी कर रहा हूँ और इसके बाद मैं इस मामले और तलाक के मामले पर पूरा फैसला लूँगा। अब ये देखना दिलचस्प होगा कि तलाक के मामले में mohammed shami hasin jahan को अपनाते हैं या hasin jahan mohammed shami को अपनाती हैं, बहुत सच सामने आने वाले हैं। तो फिलहाल इस खास प्रोग्राम में इतना ही। अगले एपिसोड में आपसे फिर मुलाकात होगी शमी और hasin jahan से रिलेटेड तमाम फैक्ट्स और फिगर्स के साथ। लेकिन फिलहाल हमें दे दीजिए इजाज़त और हाँ, हमारे चैनल next9sports को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। नमस्कार।